एक गलती हमारे एग्जाम के रिजल्ट को बहुत बड़ा इफेक्ट कर सकती है, हमारे अच्छे कॉलेज, एक ड्रीम कॉलेज के सपने को तोड़ सकती है। एक गलती हमारे एडमिशन में बहुत बड़ी बाधा बन सकती है। अब वो गलती क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूं। उसके पहले एक छोटी सी बात कि आज अगर हम आज अगर हम बात करें तो आज तीन अप्रैल है और तीन अप्रैल है और अगर मैं बात करूं तो according to NTA according to NTA आज जो है लास्ट डे है करेक्शन का, राइट। सीयूईटी के फॉर्म का लास्ट डे है करेक्शन का। तीन अप्रैल को आप ग्यारह बज के पचास मिनट तक, रात की ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप अपडेट कर सकते हैं अपने फॉर्म को, अपने फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं, सब्जेक्ट चेंज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं और दूसरा कुछ भी जो आप एडिट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ यहां पर मैं आपको एक बात बता दूं कि आपको बस ध्यान रखना है कि आज ग्यारह बज के पचास मिनट तक लास्ट समय है आपके फॉर्म में करेक्शन करने का, और फॉर्म में करेक्शन अगर आप कर देते हैं तो बहुत सारी चीजें होंगी। अब क्या-क्या एरर्स हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि क्या एरर्स हैं कि जो हम यहां पर देखिए, ठीक से मैं आपको बता दूं यहां पर, ठीक है, जरा आ, इसको समझिएगा कि अगर मैं यहां पर आपको बताऊं, जस्ट मिनट, इसको मैं ओपन इन डेस्कटॉप ऐप, तो यहां पर अगर मैं देखूं तो आज आखिरी तारीख है करेक्शन की। अब करेक्शन की आखिरी तारीख में मेरा क्या लेना देना सर, मेरी तो कोई गलती नहीं है, मेरा क्या लेना देना। नहीं, एक बार आपको चेक करना होगा फॉर्म को, क्या क्या चीजें चेक पॉइंट है वो बहुत जरूरी है। चेक पॉइंट्स क्या है मैं आपको बहुत ध्यान से समझाना चाह रहा हूं, ध्यान रखिएगा चेक पॉइंट्स क्या है। देखिए उन्होंने बोला कि मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस और परमानेंट एड्रेस चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब क्या चेंज कर सकता है, student shall be allowed to change any one of the field, candidate name, father name, mother name, photograph, signature, ये सब वो चेंज कर सकता है, सब वो चेंज कर सकता है। ध्यान रखिएगा चेंज के लिए आप अपने जो पर्सनल डिटेल्स हैं, एड्रेस को छोड़कर, मोबाइल नंबर को छोड़कर, अपना नाम, फादर का नाम, मदर का नाम, इनमें कोई एरर हो स्पेलिंग का तो वो आप करेक्ट कर लीजिए। काउंसलिंग में बहुत परेशानी आती है। फिर एक और बात देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अगर आप किसी कैटेगरी के हैं या ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट है या नहीं है, ध्यान रखिएगा, अगर आप ओबीएस एससी एसटी के हैं, ओबीसी और एससी एसटी के हैं और आपके पास सर्टिफिकेट नहीं अवेलेबल है और आपने यहां पर कुछ गलत तरीके से डाल दिया है तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा। एक और बात, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है और आपने नहीं डाला है तो वो भी करेक्ट कर लीजिएगा। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट आपके पास है और आपने नहीं डाला है तो वो भी करेक्ट कर लीजिएगा। कैटेगरी बहुत मैं बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, मैं इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि वहां पर रिक्वायरमेंट इंपॉर्टेंट इस तरह से नहीं है, वहां पर उन्होंने कैटेगरी वाइज एडमिशन दिए हैं और अगर आपके पास सर्टिफिकेट है या नहीं है उस अकॉर्डिंग ही आपको फॉर्म में ध्यान रखना है।
राइट। अब एक और बात है, कुछ बच्चों का, कुछ बच्चों का कैटेगरी सर्टिफिकेट लोकल होता है, लोकल सर्टिफिकेट होता है और वही उसको अपलोड कर देंगे। अभी तो चल जाएगा अपलोडिंग, अभी कुछ नहीं बोलेगा आपसे, जब at the time of admission आएगा तो परेशानी आएगी। तो जो भी, जो भी स्टैंडर्ड फॉर्मेट वाला कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो ध्यान, ध्यान रखना है आपको। फिर अब, अब यहां पर मैं बात करूं आपसे कि यहां पर वो टेंथ और ट्वेल्थ के एक बार वो चेक कर ले कि क्या जो रोल नंबर उसने डाले हैं या जो भी उसने रिजल्ट डाला है वो उसमें कहीं एरर तो नहीं है, वो भी चेक कर ले। फिर आपके सिटी, अब इसमें देखिए date of birth, gender, category, ये भी चेक कर लीजिए। उसके बाद, उसके बाद इंपॉर्टेंट बात क्या है, ठीक है, the option to edit the subject test along with the university programme course will be continue available till the correction period. सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां है जो मैं आपको बताने वाला हूं। अब देखिए यहां पर आपको CUET UG के लिए तीन चीजें, तीन चीजें आपको सिलेक्ट करनी थी, राइट। वो तीन चीजें क्या थी, तीन पार्ट में था, वो क्या था वो मैं आपको समझाता हूं अभी, जरा देखिएगा। देखिए यहां पर उसने आपको तीन टुकड़ों में, तीन टुकड़ों में आपको सिलेक्शन करने को बोला, section one, section two, section three. Section one में लैंग्वेज है, सेक्शन थ्री में GENERAL TEST है, पर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन कहां पर है, सेक्शन टू में। सबसे ज्यादा कंफ्यूजन मुझे सेक्शन टू में है, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन। क्यों सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है सेक्शन टू में? उसका रीजन ये है कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं। अब यहां पर आपको क्या करना है वो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि यहां पर जब हम सेक्शन वन पे आते हैं, सेक्शन वन टू थ्री पे आते हैं, तो यहां हमने बहुत सारे एरर्स कर लिए होते हैं, ठीक है। अब वो एरर्स क्या है वो मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं कि आपने एरर क्या किए होंगे। देखो जब भी मैं सेक्शन, सेक्शन टू की बात कर रहा हूं और सेक्शन वन की बात कर रहा हूं, तो यहां पर सब्जेक्ट्स आपको लेने हैं। क्या लेने हैं? सब्जेक्ट्स। अब जो आप सब्जेक्ट्स लेने वाले हो वो सब्जेक्ट्स आपने ज्यादा तो नहीं ले लिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ज्यादा तो नहीं ले लिए, एक्स्ट्रा तो नहीं ले लिए। आप चेक करिए कौन सा सब्जेक्ट ऐसा है जो आपको सच में नहीं चाहिए और आपने भर दिया है, सच में नहीं चाहिए। अब मैं कैसे पता लगाऊं? देखिए आपने यहां पर, आपने यहां पर क्या भरा होगा, यूनिवर्सिटीज भरी होगी, ठीक है, कॉलेज आपने भरे होंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपने जो भी यूनिवर्सिटी भरी होगी, जो भी यूनिवर्सिटी भरी होगी, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने बाबा राव भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी का फॉर्म भरा, ठीक है। अब मैंने इसका कौन सा कोर्स भरा, तो मैं एक कोर्स ले लेता हूं, यहां पर मैं एक कोर्स ले लेता हूं, जनरल एक कोर्स ले लेता हूं, वो है मान लो B B A L L B वाला कोर्स। अब इसने क्या बोला है, सेक्शन वन लैंग्वेज आपको लेना है, सेक्शन टू में legal studies oblique computer science oblique economics, any three बोला है, एनी थ्री, राइट। अब इसमें से मैंने, इसमें से मैंने कोई दो ही सिलेक्ट करे हो, गलती ये हो गई हो, या, या फिर, या फिर हो सकता है कि यहां मैंने ध्यान नहीं दिया हो, मैंने कुछ और सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लिए हो, या फिर हो सकता है कि मैंने, मुझे तीन ही चाहिए थे, मैंने चार चार पांच पांच सेलेक्ट कर लिए हो। तो मुझे याद ध्यान रखना होगा कि ये सब्जेक्ट जो हैं मैं एक्स्ट्रा भी ना लूं और जो कोर्स मुझे करना है उस कोर्स के अकॉर्डिंग ही मैं यहां पर क्या करूं, सब्जेक्ट्स लूं। अब एक और बात, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज है, बहुत सारा कंफ्यूजन है, तो बच्चों ने क्या किया पता है, वो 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 सारी अधिकतर यूनिवर्सिटीज को भरने की कोशिश कर रहे हैं। आप ये भी सोचिए कि आप उस जगह पर जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे, अननेसेसरी उस यूनिवर्सिटी के कारण आपका अगर कोई सब्जेक्ट बढ़ रहा है और आप जाना भी नहीं चाहते हैं, तो एग्जाम वाले दिन अगर आपको उस समय बोलूं कि यार ये सब्जेक्ट में सबको पेपर देना है, तो आपकी तैयारी तो अभी से आप उसकी भी करोगे, आपका टाइम आप वहां पर लगाओगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका अभी का समय जो आपको खराब नहीं करना है। तो आपको यह ध्यान रखना है कि एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स अगर लिए हुए हैं तो कोशिश करो कि आज ही आज ही उसको रिमूव कर दो, राइट। और अगर कुछ सब्जेक्ट जो कि आपको यूनिवर्सिटी, आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी और आपने नहीं लिए हैं तो आप उसको करेक्ट करिए, राइट। फॉर एग्जाम्पल, कल मेरे पास एक कॉल आया एक बच्ची का, उसने बोला सर मुझे डीएवीवी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है और मैंने है ना सर अकाउंट इको बीएस और बिजनेस बिजनेस स्टडीज और ईशिप भर दिया है इस पेपर में, राइट। अभी कैसे भी भरा उसने, उसने किसी से पूछा तो उसने बोला कि भाई तेरे जो ट्वेल्थ के सब्जेक्ट हैं वो भर दे। अब उसने ट्वेल्थ के सब्जेक्ट तो फॉर्म में भर दिए, पर उसको ये नहीं पता था कि जिस यूनिवर्सिटी का वो सोच के बैठी है उसमें ये सब्जेक्ट चाहिए ही नहीं, बिल्कुल चेक नहीं किया। ये अगर आप एक बार ध्यान रखिएगा कि आपको जो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है उस यूनिवर्सिटी पर जाकर आप चेक कर लीजिए कि उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, कहां जाओगे आप, यहां पर होम पे जाइएगा, यहां पर दो तरीके सर्च कर सकते हैं आप, यहां पर यूनिवर्सिटीज और कोर्सेस, कोर्सेज जो भी आपको करने हैं कोर्सेज से भी सर्च कर सकते हैं, कोर्सेज से जितनी यूनिवर्सिटीज उस कोर्स की वो सारी आ जाएंगी, यूनिवर्सिटी से सर्च करो यूनिवर्सिटी कर दी। आज ही ये काम खत्म कर लीजिए क्योंकि इसके बाद मौका नहीं है, राइट। तो ये हमारा जो एक मोटिव था कि आपको इन्फॉर्मेशन दी जाए, आप उस इन्फॉर्मेशन को समझिए और आपको अगर लगता है कि हमारी और हेल्प चाहिए काउंसलिंग के लिए तो आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और हमारे NEW BATCHES भी स्टार्ट हो चुके हैं, आप उसमें ज्वाइन हो सकते हैं। ऑल द बेस्ट स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।